हेलो फ्रेंड, आज हम बनाएँगे सोयाबीन। मसाले वाली सोयाबीन बनाएँगे आज हम। सोयाबीन बनाने के लिए यहाँ हमने डेढ़ सौ ग्राम सोयाबीन ली है। डेढ़ सौ ग्राम सोयाबीन ली है। पैकेट वाली सोयाबीन है, खुली नहीं है। वन टीस्पून लाल मिर्च, वन टीस्पून हल्दी, टू टेबलस्पून धनिया, हाफ़ टी स्पून गरम मसाला और नमक टेस्ट के according. One teaspoon ginger garlic paste. दो बड़े साइज़ के आलू है जो छोटे छोटे पीस में काट लिए थे। ये खड़े मसाले हैं, एक तेज़पत्ता, ज़ीरा, लौंग और सिया मिर्च। सबसे पहले हम थोड़ा ऑयल लेंगे कढ़ाई में। देखिए कढ़ाई ले लिए, गर्म हो गया है ऑयल हमारा अच्छे से। सबसे पहले हम सोयाबीन को फ्राई करेंगे। देखिए सबसे पहले हम सोयाबीन फ्राई करेंगे अच्छे तरीके से। थोड़ा नमक ऐड करेंगे जिससे सोयाबीन अच्छे से नमकी नमकी हो जाए, नहीं तो फीकी फीकी लगेगी। दो तीन मिनट तक हम इसको फ्राई करेंगे अच्छे तरीके से सोयाबीन को। देखिए फ्रेंड्स, अच्छे से सोयाबीन फ्राई हो गई है। अब हमने ऑयल लिया है, इसमें खड़े मसाले ऐड करेंगे। प्याज जो चॉप करके रखी थी वो ऐड करेंगे। दो मिनट तक प्याज को फ्राई करेंगे अच्छे से, हल्का भूरा होने तक। अब इसमें टमाटर ऐड करेंगे, जो पहले चॉप करके रखे थे टमाटर वो ऐड करेंगे। थोड़ी देर टमाटर और प्याज को पकाएँगे अच्छे तरीके से। अब इसमें मसाले ऐड करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, अच्छे से मसाले चलाएँगे जिससे मसाले बिल्कुल भी लगे नहीं। जिंजर गार्लिक पेस्ट ऐड करेंगे। अच्छे से चलाएँगे मसाला। देखिए अच्छे से हमारा मसाला भुन गया है। अब इसमें हम आलू ऐड करेंगे। आलू ऐड कर कर हम दो मिनट तक पकाएँगे मसाले में, जिससे आलू में अच्छे से मसाला मिक्स हो जाए। देखिए आलू हमारे पक गए हैं दो तीन मिनट। अब हम इसमें सोयाबीन ऐड करेंगे। अच्छे से मसाले मिक्स कर कर दी है। अब इसमें एक गिलास पानी डालकर हम हाई फ्लेम पर पकाएँगे दस मिनट तक। देखिए फ्रेंड्स, दस मिनट तक पकाना है हाई फ्लेम पे।
देखिए, दस मिनट हो गए हैं। अब इसमें कस्तूरी मेथी ऐड करेंगे। कस्तूरी मेथी से फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। थोड़ा हरा धनिया ऐड करेंगे इसमें। हरा धनिया हमने काट लिया था। देखिए, हरा धनिया ऐड कर दिया है। देखिए फ्रेंड्स, masala soybean बनकर तैयार है। बहुत ही लाजवाब बनी है। एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। अगर आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो प्लीज़ फॉलो कीजिए।